हेलो फ्रेंड्स, तो आज फिर आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी और बहुत ही झटपट बनने वाली, काफ़ी हेल्दी है और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगती है और आप इसको घर में इजीली बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले sprouts कर लिए हैं मैंने मूंग दाल को। आप, आप इसके अंदर चना भी काला वाला डाल सकते हैं और इन सबको स्प्राउट कर लीजिए। उसके बाद दो हरी मिर्चें डाल दी हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़े से लहसुन अगर आप खाते हैं, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, आधा चम्मच ज़ीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से grind कर लेंगे और इसका एक बहुत ही बढ़िया सा batter बना के तैयार कर लेंगे। इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। उसके बाद में इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि वन फोर्थ cup सूजी, वन फोर्थ cup में बेसन, थोड़ा सा मैंने प्याज डाला है, थोड़ी सी गाजर डाल दी है और हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं, थोड़ा सा हरा धनिया। सब्जियां आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बढ़िया सा batter तैयार कर लेंगे, जैसे हम चीले का करते हैं इस तरीके से। उसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, जिससे कि ये काफ़ी फ्लफ़ी बनते हैं अप्पे हमारे। उसके बाद अप्पे पैन ले लेंगे और उसमें हम थोड़ा थोड़ा Oil ग्रीस कर देंगे और थोड़े से मैंने यहाँ पे राई के दाने भी डाल दिए हैं, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप चाहें तो तिल भी डाल सकते हैं। उसके बाद में इन सारे पोर्शंस में थोड़ा थोड़ा हम ये batter डाल देंगे अप्पे के लिए और बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे इसको, बिल्कुल इक्वल रखेंगे। और उसके बाद में इसको हमें ढक के पकाना है, तो पाँच मिनट इसको हम ढककर पकाएंगे लिड लगा के। और उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको चेक करेंगे तो ये काफ़ी फूल जाते हैं और उसके बाद इसको हम पलट लेंगे। तो लेस Oil में आप अगर खाना बना रहे हैं, आप वेट लॉस जर्नी पर हैं, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और इनको हम पलट कर दोबारा से सेक लेंगे ढक के। तो देखिए कितने अच्छे फ्लफ़ी और बहुत ही अच्छा कलर भी इनका आ गया है। तो आप इसको चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं, आप चाहें तो नारियल की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ज़रूर बना कर देखिएगा। तो फ्रेंड्स यही था मेरा आज का वीडियो। आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।